आज में आपके लिए बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा एजी सा कार्डिवन का डिजान लेके आई हूँ तो इसको बुनने के लिए मैंने ये नॉर्मल वर्धमान वाली बुली है और दस नंबर की मैंने सलाइन ले है बहुत ही प्यारा सा डिजान बनाएंगे जितना डिजान देखने में सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है तो देखिए इस डिजान को आप बॉर्डर के लिए भी अपलाई कर सकते हैं बहुत ही प्यारा सा ये इस तरह से बॉर्डर डिजान बनके आ जाएगा राइट साइड से ये इस तरह से नजराएगा और रोंग साइड से ये इस तरह से नजराएगा बहुत ही प्यारा डिजाइन है और बहुत इजी डिजाइन है इस डिजाइन को आप लेडिज के ग्रल्स के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं लेडिस कार्डिगन में डाले लेडिस स्वेटर में डाले गरल स्वेटर में डाले बोर्डर के लिए अपलाई कीजिएगा बहुत ही प्यारा सा डिजाइन ये बनके आएगा तो देखिए इस डिजाइन को बनाने के लिए हम यहां पर 16 की मल्टिपल फंदे लेंगे जैसे पहले 16 गिनिएगा फिर से 16 फिर से 16 लास्ट में आपके तीन फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए तो डिजाइन अच्छे से अड्जेस्ट हो जाएगा 16 फंदों में ये एक डिजा 12 सलायों में बनके कम्पलिट होगा राइट साइड से बनाना शुरू करेंगे तो चलिए डिजाइन की फर्स्ट रो है मैं आपको ये एक डिजाइन बना के यहां पर दिखाऊंगे तो चलिए बनाना शुरू करेंगे अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आए मेरा बताने का तरीका पसंद आए वीडियो पसंद आए तो प्लेज वीडियो को लाइक और सेर कीजिएगा चैनल पे नई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो देखे यहां पर मैंने ये फंदे डाले हैं 16 के हिसाब से 16 फंदे डालके और 3 फंदे पलस की है टोटल 16 पलस 3 19 फंदे मैंने डाले है सीधी तरब से भी एकसलाई उल्टी बनाई है और उल्टी तरब से भी एकसलाई उल्टी बनाई है अब यहां से डिजाइन की फर्स्ट रोग है. तो देखिए ध्यान दिजिएगा किस तरह से बनाएंगे. बहुत ही असान तरीके का डिजाइन है, बनाना बहुत ही आसान है. तो स्टार्टिंग में तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे. एक दो तीन. तीन फंदे उल्टे एलेंगे ऐसे पीछे से धागा अपनी तरफ रखेंगे और ऐसे 2 का 1 करेंगे तो देखिये जो 2 का एक फन्दा किया वो जा लीडल के फिर से इकवल हो गया अब धागा अपनी तरफ करेंगे चार फंदे उल्टे एक दो तेन चार चार फंदे उल्टे धागा पीछे फिर से एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ फिर से चार फंदे उल्टे एक दो तेन चार चार फंदे उल्टे बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे अब देखिए यहां से यह दो फंदे थोड़े से लूज करेंगे और आगे से स्लाइड डालके दो का एक करेंगे दो का एक किया फंदा कम हुआ तो धागा अपनी तरफ करके ऐसे घुमाएंगे धाग फंदे बराबर बनाएंगे तो देखिए एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे और सोले सोले फंदो का डिजाइन है, आपके प्रोजेक्ट में जितने फंदे हों आप इसी तरह से अब यहां से हमारा दूसरा रिपीट स्टार्ट हो जाएगा फिर बनाएंगे हम जैसे आगे तीन फंदे हैं उल्टे, तीन फंदे उल्टे, फिर जाली डालेंगे, दो का एक, चार उल्टे, एक सीधा, चार उल्टे, दो का एक, और फिर से जाली, अब यहां से आपका दूसरा पैटरन रिपीट हो जाएगा तो मैंने यह एक डिजाइन बनाया है, तो हम लास्ट में तीन फंदे हैं, इन्हीं को उल्टा बुन लेंगे अगर जब आप इसमें बनाएंगे ज्यादा फंदों में, तो जैसे भी यह तीन फंदे आ गई, यहां से यह आगे का डिजाइन ऐसे ही रिपीट करेंगे अब आज यह उल्टी तरफ सेकंड स्लाई में, तो देखे किस तरह से बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन फंदे यह उल्टे, यह जैली वाला फंदा भी उल्टा बनाएंगे, और यह दो का इक किया था, यह फंदा भी उल्टा बनाएंगे अब दागा पीछे करेंगे जो यहां से 4 फंदे उल्टे थे, यहां से सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार धागा अपनी तरफ जो यहां से सीधा था, यहां से इसको उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे फिर से चार फंदे सीधे एक दो तेन चार धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे दो का एक था इसको उल्टा बनाएंगे और ये जाली वाना उल्टा उल्टी तरफ से सेकंड रो में इनहीं 16 फंदों को फिर से रिपीट करेंगे फिर से आग ये का डिजाइन स्टार्ट हो जाएगा और लास्ट में आपके पास तीन फंदे रहेंगे तो तीन फंदे उल्टे तो डिजाइन की हमारी दो सलाईयां बनके कम्पलिट हुई अब देखे जो ये जाली से बड़ा हुआ फंदा है इसको सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे अब यहां पर दो का एक करेंगे तो एक फंदा ये दो का एक सीधा है ये उल्टा है सीधे को लेंगे ऐसे पल्टेंगे और उल्टे के साथ पीछे की तरफ से दो का एक क करेंगे तो यह उल्टे फंदे कम होते जाएंगे और यहां पर जाली डल के फंदे बढ़ते जाएंगे धागा पीछे फिर से एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ अब यहां पर भी तीन उल्टे थे तो यहां पर भी तीन फंदे उल्टे एक दो तीन धागा पीछे अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो का एक किया फंदा कम हुआ, यहाँ जाली डालेंगे, और यह जाली वाला बड़ा हुआ फंदा सीधा बनाएंगे, इस तरह से, अब देखिए यह तीन फंदे हैं, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, सेकिंड शलाई को इसी तरह से बनाएंगे, फिर आगे फिर से यह तीन फंदे आ गई, यहाँ पिर फिर से इन ही फंदों को रिपीट करेंगे, अब आज यह उल्टी तरफ चोथी सलाई अब देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, अब देखिए यहाँ पर यह चार जाली वाला पांच और यह दो का एक है, यह भी उल्टा बनाएंगे, यह छे फंदे उल्टे धागा पीछे, अब आपको यहाँ से अलग से नजराएंगे, जो फंदा जैसा देखिएगा उसको व फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, फिर से यह तीन फंदे सीधे हैं, इनको सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ अब देखिए, यह यहाँ पर उल्टा नजराएगा तो इसको उल्टा बनाएंगे, जाली वाला भी उल्टा बनाएंगे, और यह आगे के फंदे वी उल्टे ही बनेंगे, इस तरह से, अब आज ये पांच मीं स्लाई में, इस टार्टिंग वाले जैसे तीन फंदे होते हैं, ये हुमारे दोनों तरफ से उल्टे बनेंगे, धागा पीछे करेंगे, अब देखे, जाली से बड़े हुए दो फंदे हैं, एक और ये जाली से ब ये उल्टा, सीधे को लेंगे, ऐसे पल्टेंगे, और यहां से दो का एक करेंगे, ऐसे, धागा अपनी तरफ अब ये दो फंदे हैं, यहां पर उल्टे, तो दो फंदे उल्टे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ फिर से दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे अब देखे ये फंदा उल्टा है ये सीधा है आगे से सलाइड ऐसे डालेंगे और दो का एक करेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे जाली डालेंगे जो दो का एक किया है जाली जब भी डालेंगे जो दो का एक फंदा किया है इसके साथ में जाली डालते जाएंगे और ये बड़े हुए फंदे सीधे बना लेंगे एक, दो, धागा अपनी तरफ फिर से तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, तो देखिए, पाँच मीश लाई बनके कम्पलीट होई, अब आज यह चटीश लाई, फिर से देखिए, एक, दो, तेन, चार, पाँच, छे, और यह दो का एक है, साथ, यहाँ तक फंदे उल्टे, दागा पीछे, अब देखिए, यहाँ दो फंदे सीधे नजराएंगे, तो दो सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा, सेंटर वाला उल्टा, धागा पीछे, फिर से दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, अब यह उल्टा नजराएंगा, उल्टा, यह जाली वाला, यह दो फंदे जाली से बड़े थे, यह भी उल्टे, और लाश्ट के तेन फंदे फिर से उल्टे, इस तरह से, अब आज यह सीधी तरफ, साथ मीच लाई में, तो स्टार्टिंग के तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे करेंगे, अब देखिए, यह जाली से बड़े हुए फंदे हैं, इनको सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, जो यहाँ पर दो का एक होके फंदा कम होता, तो जाली डलके फिर से फंदा एकवल हो जाएगा, यह एक फंदा सीधा इसको पल्टेंगे, ऐसे उल्टे फंदे के साथ बैक से पीछे की तरफ से सलाई डालके, दो का एक करेंगे, जाली डालते हुए, धागा अपनी तरफ अब एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, अब धागा अपनी तरफ एक फंदा उल धागा पीछे अब यह उल्टा और यह सीधा इन दोनों में आगे से सलाई डालेंगे ऐसे और दो का एक करेंगे धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे और ये जाली से बड़े हुए 3 फंदे सीधे एक, दो, तेन धागा अपनी तरफ अब लाष्ट के 3 फंदे उल्टे एक, दो, तेन धागा पीछे करेंगे अब आज ये उल्टी तरफ आठ मिश लाई में तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, अब की बार आठ फंदे बन गई धागा पीछे यहाँ पर अब एक फंदा सीधा, इसको सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ एक उल्टा, धागा पीछे ये फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ अब देखिए ये फंदे उल्टे, ये सीधी तरफ से दो का एक वाला, ये यहाँ से उल्टा बनेगा जाली वाला उल्टा, जाली से बड़े हुए फंदे भी उल्टे लास्ट के तीन फंदे भी उल्टे ही बनेंगे तो डिजाइन की आठ स्लाईया बनके कम्पलिट हुई, अब आज ये नों स्लाई और सीधी तरफ तो आप देखिए, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन धागा पीछे, अब देखिए, जाली से बड़े हुए फंदे, एक, दो, तीन, चार अब धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे, ये सीधा फंदा और ये उल्टा फंदा सीध्य को लेंगे ऐसे पल्टेंगे उल्टे के साथ जाली डालते हुए धागा अपनी तरफ दो का एक करेंगे बीच वाला फंदा है इसको सीधा बनाएंगे अब यहां एक उल्टा है एक सीधा आगे से सलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे इस तरह से अब धागा अपनी तरफ जाली डालते हुए आगे के फंदे ये जाली से बड़े हुए एक दो तीन चार चार फंदे सीधे धागा अपनी तरफ और ये तीन फंदे उल्डे तो डिजाइन की नोमी सलाई बन के कंपलीट हुई अब आज ये दसमी सलाई उल्डे तरफ अब देखिए यहां से एक दो तेन चार पांच छे यहां से आपको उल्डे नजराएंगे अलग से नजराएगा थोड़ा सा डिजाइन बनने के बाद यहां से अब हुमारे सभी फंदे उल्डे बनते जाएंगे पूरी सलाई को ही हम दसमी सलाई को उल्डा उल्डा बना के कंपलीट करेंगे अब आज यह देखे सीधी तरफ ग्यारवी सलाई में अब यहां पर देखे किस तरह से बनाएंगे अब यहां पर जो सेंटर का फंदा है इसके अंदर हम बबल्स बनाएंगे जैसे हमने यह यहां पर बनाया हुआ है तो द्यान देजिएगा सलाई नंबर ग्यारा सीधी तरफ एक दो तीन तीन फंदे उल्डे धागा पीछे अब देखिए एक दो तीन चार पांच और यह दो का एक वाला छे छे फंदे सीधे अब कोई जाली नहीं डालेंगे जो यह फंदा है इस फंदे पर बबल्स बनाएंगे एक फंदे से हम पांच फंदे बुनेंगे तो देखिए एक फंदा बुना धागा अपनी तरफ फिर से बनाया तीन फिर धागा अपनी तरफ चार फिर से बनाया पांच ये एक से हमने 5 फंदेवुने अब आज़े यहीं से ही वापिस मुड़ेगे अब इन ही 5 फंदों को उल्टा बना लेंगे एक, दो, तेन, चार, पाँच 5 फंदेवुने फिर वापिस यहीं से ही मुड़ेगे अब देखिए ये फंदा है, इस एक फंदे को हम बुन लेंगे, ऐसे बुन के वापिस इसी पे डाल लेंगे, ताकि यह लूज नहीं रहेगा अब जो आगे के चार फंदे हैं, दूसर सेकिंड फंदे में सलाई डालेंगे और फर्स्ट फंदे के उपर से ऐसे गिराएंगे फिर इसमें सलाई डालेंगे, फिर फर्स्ट फंदे के उपर से गिराएंगे फर्स्ट फंदे के उपर से ऐसे गिराएंगे फिर इस फंदे को लेंगे, ऐसे और इसके उपर से ऐसे गिरा देंगे अब देखिए इस फंदे को एक बार बुन लेंगे ऐसे तो यह हमारा बबल्स बनके त्यार हुआ अब यहाँ पर जाली निटालेंगे आगे के फिर फंदे एक दो तेन चार पांच छे अब देखिए अब आप काउंट करेंगे तो देखिए दो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, बबल्स बाला दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले वही सोला फंदे हमारे फिर से बन गए धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे डिजाइन की यह हमारी 11 सलाई सीधी दरफ अब आज यह 12 सलाई में तो 12 सलाई को देखिए यहां से पूरी को उल्टा-उल्टा बुनेंगे पूरे डिजाइन को मैंने आपको step by step बताया है बिल्कुल भी skip नहीं किया है ताकि आपको बुन्ने में कोई problem नहीं होगी पूरे सलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बनाएंगे और complete कर लेंगे 12 सलाईयों का डिजाइन है बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन के आएगा आप इसको border के लिए scallop border के लिए आप यूज कर सकते हैं cardigan में यूज कर सकते हैं lady sweater में, girl sweater में, girl's froke में इस तरह से देखिए बहुत ही प्यारा सा सुन्दर सा ये डिजाइन इस तरह बन के आजाएगा बहुत ही सुन्दर डिजाइन बना है जितना देखने में सुन्दर है बनाने में उतना ही आसान है तो देखिए बहुत ही प्यारा सा डिजाइन है अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आए मेरा बताने का तरीका पसंद आए वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर कीजिए चैनल पर अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए गा ताकि आने वाली वीडियो जिके नोटिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहे और कमेंट स